पावन सिंग बाई दिलदार है यारों के यार है और उन्हें पता है कि किस तरह से अपने को स्टार को खुश रखना है वैसे हमेशा उनके दिलदारी के खिसे तो आप सुनते ही रहते होंगे लेकिन आज हम आपको जो बताने वाले हैं वो हार्ट टचिंग है हार्ट टचिंग इसलिए क्योंकि जो लोग पावन सिंग को एरोगेंट कहते हैं उनके लिए ये शायत करारा जवाब है एक्चुली गुंजन सिंग को तो आप जानते ही होंगे भोजपुरी के सिंगर और एक्टर है आपको बता दे कि गुंजन सिंग का बर्डे था और उनके बर्डे को स्पेशल किस ने बनाया वह उनके बर्डे को स्पेशल पवन सिंग ने बनाया वह भी किस तरह है तो आईए जानते हैं पवन सिंग भोजपुरी के ऐसे स्टार हैं जिन्हें दिलो का राजा कहा जाता है जी हां गुंजन सिंग के बर्डे को स्पेशल पवन सिंग एक बहुती बड़े गिफ्फ से बनाया वेसे जब गुनजन सींग के पंवन सींग के अत्य हम उनकी मां का फोन आता है, वीडियो कॉलिग कर रही थे उनकी मां और उनके फोन को उठाथे हैं पंवन सींग पवन सिंग जैसे ही गुंजन सिंग की मा का फोन उठाते हैं उन्हें नमशकार करते हैं वैसे ही गुंजन सिंग की मा दंग रह जाती हैं क्योंकि वो पवन सिंग को भोजपुरी में बहुत ही बड़ा दर्जा देती हैं और ऐसे में जिस सिंगर का आप गाना लगातार सुनते अचानक वो आप से बात करने लगे तो आप क्या फील कर सकते हो यह आपको पता ही है गुंजन सिंग वहां खड़े-खड़े हस रहे होते हैं और अपनी मा को इसारों इशारों में यह कहते हैं कि तुम्हें यह सप्राइज या तुम्हें यह गिफ्ट कैसा लगा तब उनकी मा यह कहती हैं कि मुझे यह गिफ्ट पसंद है लेकिन बड़े तो तुम्हारा है तब गुंजन सिंग अपनी मा से यह कहते हुए नजर आते हैं कि भाई इससे बड़ा बड़े गिफ्ट बवन भाईया मुझे क्या देंगे कि इस दिन उन्होंने मेरी मा से बात की और मेरी मा क सालों की तमन्ना पूरी हुई भाई इसे कहते हैं किसी को गिफ्ट देना जी हां कि इतने दिल से कि सामने वाला चौक जाए उनके बड़े को काफी खास बनाया पवन सिंग ने और उन्हें केक खिलाया और उन्हें धेर सारे शुब काम नाये दी आगे आने वाले भविश्य के लिए भोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नभूले